अगर अपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए तू टिपन्स डेलिकेसी चिकन मारिनेशन के लिए एक चॉप म्याज, पचास ग्रम ग्रेटेड कारट्स, चॉप जिंजर, चॉप गर्लिक, चॉप ग्रिन चिलीज, एक टीस्पून फीपर, स्वाधनुसर नामक, एक टीस्पून स्वया सॉस और दो टेबल स्पून मॉल्टेन बाटर डाल के अच्छे से मिक्स करे, और फिर इसे दो घंटे के लिए मैरिनेट करे, दो घंटे बाद एक टीस्पून निम्बू का रस मिलाए और अच्छे से मिक्स करे, पहले एक पैन में पानी गरम करे, और गोवी का एक एक पत्ता डाल के उबाल ले, पांच्छे मिनिट के बाद पत्ते जब न फिर इसी तरह से रोल करिए, ध्यान रखिए स्टाफिंग बहार नहीं निकलना चाहिए, इसी तरह से हम सारे पत्तों में स्टाफिंग भरके रेडी कर लेंगे, यह जो रेसिपी है, यह दो कुईजीन का जुगलवन्ती है, या तो फ्यूशन है, गोलाव की जो की एक पॉलिश डिस है, पोलैंट से है, और इसके अंदर जो स्टाफिंग है, वो है ओरियंटल, जैसे तिबेतियन हो गया, चाइनीज हो गया, तो चलिए, रेसिपी को आगे बढ़ाते, नेक्स्ट हम स्टीमर को रेडी करेंगे, स्टीमर में पानी भरके उसे उबालना है, अभी जैसे कि आप देख सकते हो, स्टीम आना चालू हो गया, स्टीमर के उपर के हिससे में थोरा साथ तेल या तो बटर ब्रश कर लेंगे, ताकि कैबेज का रोल्स चिपके नहीं, और फिर एक एक करके सारे रोल्स को स्टीम होने के लिए डाल देंगे, हम स्टीमर को ठक देंगे और पंदरा मिनिट के लिए इसे स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे, तो 15 मिनिट बाद जैसे के आप देख सकते हो हमारे कुलाब की या तो कैबेज मोमोस तैयार है हम इससे एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे जो भी पत्ता गोबी पसंद नहीं करता है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ ये डिश खाने के बाद आपको पत्ता को भी पसंद आने लगेगा और फिर इसे सेजवन जैटन के साथ पड़ो से वेजिटेरियन लोगों के लिए ये सेम डिश आप मिंस्ट स्वया चंक्स या तो पनीर के स्टाफिंग के साथ बना सकते हो तो अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो नफ़ागे टो लाइक, शेर और सब्सक्राइब टीबस रेलिकेसी साथ में पेला ये गंदों भी दवा देना ताकि मेरे हर एक वीडियो आप दर पहुचेंगे